जय माता दी फ्रेंड्स, आज हम लेके आए हैं sabudana ki khichdi, जो कि बनाने में आसान है और खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट। तो फ्रेंड्स, आप सबने भी व्रत रखा होगा नवरात्रों का, माता का, तो उसके लिए आज हम स्पेशल रेसिपी लेके आए हैं और इसका एक एक दाना बहुत ही खिला खिला बनेगा। तो आप भी इस नवरात्रि इस वाली खिचड़ी को बनाएँ और इन्जॉय करें हमारे साथ। आपने व्रत नहीं भी रखा है तो भी एक बार इस वाली रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो आइए शुरू करते हैं इसको बनाना। इसको बनाना बहुत ही आसान है। तो उसके लिए हमने पहले एक बाउल साबूदाना ले लिया है। साबूदाना आप कोई भी ले सकते हैं, इससे थोड़ा मोटा भी ले सकते हैं। तो मैंने ये लिया है और इसको हमें अच्छी तरह से पहले धो लेना है। तो हमें इसे तीन चार बार अच्छी तरह धो लेना है ताकि जो इसके ऊपर ये जो पाउडर लगा होता है ये सारा पाउडर निकल जाएगा। तो इसको मैंने धो लिया है और धोने के बाद हम अब हम इसे दो घंटे के लिए रेस्ट के लिए रखना है। तो इसमें हमें पानी डाल देना है। पानी देखिए हमें इतना डालना है जिससे साबूदाना हमारा इसमें डीप हो जाए। तो पानी मैंने इतना डाला है, देखिए जो साबूदाने के बस थोड़ा सा ही ऊपर आ जाए इतना ही पानी डालें आप। और इसे दो घंटे के लिए आप रेस्ट के लिए रख दें और बीच बीच में इसे चम्मच से हिलाते रहे ताकि साबूदाना अच्छी तरह से फूल जाए। तो मैंने इसे रख दिया है, तो बीच बीच में मैं इसको हिलाती रहूँगी। तो दो घंटे हो गए हैं फ्रेंड्स। अब हम चेक करते हैं, देखिए साबूदाना हमारा फूल गया है। अब हम इसे चेक करते हैं। तो इसे एक, एक दाने को हम हाथों में लेकर दोनों उंगलियों की हेल्प से इसको देखिए ऐसे दबाकर देखेंगे। अगर ये बिल्कुल दब रहा है तो इसमें बिल्कुल भी दाना नहीं होना चाहिए। तो हमारा ये तैयार हो गया है। अगर आपका थोड़ी कमी रहती हो तो थोड़ी सी देर के लिए आप इसको और ढककर रख दें जिसे तैयार हो जाए। तो अब आइए बनाते हैं। इसके लिए मैंने एक कढ़ाई को गैस पर रख लिया है और इसमें मैंने आधा चम्मच के करीब देसी घी डाल लिया है और ये दो मैंने हरी मिर्च बारीक काट कर ले ली है। अगर आप जीरा खाते हैं तो जीरा डाल दें, हम व्रत में नहीं खाते हैं जीरा, इसलिए मैंने नहीं डाला। और अगर आप पसंद करते हैं और खाते हैं तो आप इसमें जीरे का तड़का लगा सकते हैं। और मैंने ये देखिए हरी मिर्च को इसको थोड़ा सा भून लेंगे। अब मैंने ये आठ दस कड़ी पत्ते ले लिए हैं और इसको धोकर ले लिया है और इसको हम देखिए इसमें डाल देंगे और इसे भी हल्का हल्का सा भून लेंगे। गैस को मैंने लो किया हुआ है, लो की लो गैस पर ही हमें इसको तैयार करना है। अब हम इसमें आलू डाल देंगे। आलू मैंने ये दो आलू उबाल कर ले लिए हैं और इनको काट लिया है और इसको देखिए हमें इसको हल्का हल्का सा भून लेना है और इस तरह से हम इसको भूनते रहेंगे। अब मैंने ये मूंगफली की गिरी ले ली है, इसको मैंने ड्राई रोस्ट कर लिया था और इसको थोड़ा सा ग्राइंड कर लिया है। अगर आप नहीं पसंद ग्राइंड नहीं करते हैं तो ऐसे भी डाल सकते हैं। तो मैंने इसको ग्राइंड करके डाल दिया है। पंद्रह बीस मूंगफली की गिरी ली थी मैंने ये। तो इसको भी हम इसे थोड़ा थोड़ा सा भून लेंगे और इसको मिक्स कर लेंगे। अब इसके बाद हम इसमें ये देखिए साबूदाने को ऐड कर देते हैं। देखिए साबूदाने को डालने के बाद इसको भी हम मिक्स करेंगे और इसमें हम नमक डाल देंगे। नमक मैंने ये सेंधा नमक डाला है, मैंने एक चम्मच के करीब सेंधा नमक डाला, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लें। और धनिया पाउडर भी मैंने इसमें डाल दिया है। आप चाहे तो लाल मिर्च और काली मिर्च भी डाल सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो मैंने हरी मिर्च डाली थी, मैं हम ज़्यादा स्पाइसी नहीं खाते हैं तो मैंने यही डाला है। ज़्यादा मसाले इसमें डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि व्रत के लिए हम खाना बना रहे हैं, तो इसमें मैं गरम मसाला वगैरह कुछ भी नहीं डालूँगी। इसी से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। जैसे मैं बना रही हूँ इस तरह एक बार आप भी ट्राई ज़रूर कर कर देखें। धनिया पत्ता ले लिया है, धनिया को धोकर मैंने काट कर इसको ले लिया है और इसको भी डालकर हम इसको भी मिक्स कर लेंगे। एक चम्मच मैंने ये शक्कर ले ली है और अब हम इसमें आधा नींबू का रस भी डाल देंगे। इससे ये खट्टा मीठा फ्लेवर आएगा और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो देखिए नींबू भी हम अब इसमें निचोड़ देते हैं और उसके बाद ये इसे हम मिक्स कर लेंगे। तो इससे आप भी नींबू को ज़रूर ऐड करें, इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो देखिए अब हमारा ये साबूदाने की खिचड़ी तैयार हो गई है। एकदम ये खिली खिली खिचड़ी बनी है और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट है। आप भी इसको ट्राई करें और अगर आपने व्रत रखा है एक बार ज़रूर बना के देखें और हमें भी बताएँ कि कैसी लगी आपको ये रेसिपी। तो वीडियो पसंद आती है तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक ज़रूर करें। चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें।
मिलते हैं आपसे कुछ नई रेसिपी के साथ। Have a nice day friend, bye bye, enjoy.